Hello friends, Seema boutique YouTube channel में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए फिर से एक नई वीडियो लेकर आए हैं। इस वीडियो में हम आपको afghanisalwar की कटिंग और स्टिचिंग बताएंगे, जो आजकल काफ़ी ट्रेंड में चली हुई है। आप वीडियो को पूरा देखना, आपको बहुत ही आसानी से समझ आ जाएगी। तो देखिए, सबसे पहले देखते हैं हम अपनी सलवार की लंबाई। हमारी सलवार की लंबाई है चालीस इंच और इसमें तीन इंच हम एक्स्ट्रा ऐड कर देंगे, जो हम अपनी सिलाई के लिए लिया है और नेफे के लिए लिया है। तो ये हो जाएगा हमारे पास तैंतालीस इंच। तैंतालीस इंच में से आठ इंच हमने माइनस कर देना है, यह रहेगा हमारी सलवार के बेल्ट के लिए। तो ऐसे हमारे पास बच जाएगा पैंतीस इंच और जो पैंतीस इंच है इसमें से हमने तीन इंच और माइनस कर देना है। ये जो हम अपनी सलवार में नीचे की साइड डिजाइन बनाएंगे उसके लिए हमने अलग किया है, तो ये हमारे पास बच जाएगा बत्तीस इंच। तो ऐसे हमारे पास बत्तीस इंच रह जाएगा। बत्तीस इंच के हिसाब से हमने अपनी सलवार की कटिंग करनी है और हमारी सलवार की mohri रहेगी साढ़े छः इंच। तो फ्रेंड्स, अब हम अपने कपड़े के पास चलते हैं और अपनी सलवार को कटिंग करना शुरू करते हैं। तो देखिए, कपड़े को ऐसे डबल फोल्ड करना है और हमने बत्तीस इंच का ऐसे फोल्ड कर लिया है। देखिए, बत्तीस इंच है यहाँ से और अब हम इसे ऐसे कटिंग कर लेंगे। तो देखिए, कपड़े को डबल फोल्ड करके मैंने बत्तीस इंच का कट कर लिया है। अब ऐसे हम इसे फोर फोल्ड करेंगे। जिस साइड से बंद है उस साइड से हम निशान लगाएंगे। तो देखिए, मैं ये सात इंच पर निशान लगा रही हूँ, ये हमारा mohri का निशान रहेगा और इससे आगे हमने दस इंच पर निशान लगाना है, क्योंकि इस साइड हमने चुनटें डालनी है तो हमें एक्स्ट्रा कपड़ा चाहिए। तो देखिए, इस साइड से मैं आसन का निशान लगा रही हूँ, ये मैंने दस इंच पे लगाया है और ऐसे हम दो इंच इस साइड में निशान लगा लेंगे और फिर यहाँ से जो सत्रह इंच पर निशान लगाया था वो ऐसे मिला देंगे। अब इसे ऐसे हम राउंड शेप देंगे और अब इसे हम कटिंग कर लेंगे। अब ऊपर से जो कपड़ा ज्वाइंट था इसे हम अलग कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने दस इंच का आसन लिया है, आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, किसी को छोटा पसंद होता है और किसी को बड़ा। ऐसे हमने ये सलवार कटिंग कर ली है। अब हम अपनी बेल्ट को कटिंग करेंगे। तो बेल्ट की लंबाई देखिए हमने पच्चीस इंच रखनी है और चौड़ाई आठ इंच। ऐसे हमने बेल्ट भी कटिंग कर ली है। अब हम जो mohri की साइड जो डिज़ाइन बनाएंगे उसके लिए कपड़ा कटिंग करेंगे। तो ये हम साढ़े तीन इंच कटिंग करेंगे।
तो देखिए हमने साढ़े तीन इंच चौड़ाई का और नौ इंच लंबाई का कपड़ा कटिंग कर लिया है। ऐसे अब हम इसे नॉर्मल सलवार की तरह अटैच कर लेंगे। तो देखिए ऊपर से बिल्कुल हमने नॉर्मल सलवार की तरह सिलाई की है। पीछे की साइड हमने ऐसे प्लेट डाली है जैसे हम अपनी नॉर्मल सलवार में अटैच करते हैं। अब देखिए ऐसे हम ये पोंचे का डिज़ाइन बनाएंगे इसके ऊपर। ये हमारी कुर्ती का डिज़ाइन है, उससे ही मैच करता हुआ हम इसके पोंचे पे डिज़ाइन बनाएंगे। तो देखिए मैंने ये इस टाइप की लेस ली है, इसको हम ऐसे अलग कर लेंगे। और ऐसे जो हमने ये पट्टी कट की थी इसके बीचों बीच ऐसे लगा लेंगे। अब हम देखिए एक इंच चौड़ी पट्टी लेंगे और इसके दो दो इंच के पीस बना लेंगे। इसे दोनों साइड से ऐसे फोल्ड करते हुए ऐसे लूप्स बना लेंगे और इन्हें फिर पट्टी की एक साइड में ऐसे लगाते जाएंगे। तो देखिए ऐसे हमने पूरी पट्टी पर लगा लेने हैं। ये लगाने के बाद हमने देखिए ये वाली लेस ली है गोटा पट्टी वाली। इसके इसके ऊपर से जहाँ से हमने सिलाई लगाई थी वहीं से हम इस लेस को लगा देंगे। अब हम एक और कपड़ा लेंगे और देखिए इसको नीचे रखेंगे और इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे। जहाँ से हमारी सिलाई थी ठीक वहीं से हम सिलाई लगाएंगे। तो देखिए ये ऐसे पलट जाएगा। अब हम जो हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे कटिंग कर देंगे। ऐसे कटिंग करने के बाद हम इस कपड़े को जब ऐसे पलटेंगे तो नीचे की साइड पाइपिंग निकल के आएगी और ऊपर की साइड हम टाइट खींचते हुए सिलाई लगा देंगे, जिससे हमारा कपड़ा है ये दूसरी साइड फोल्ड भी हो जाएगा और नीचे की साइड पाइपिंग भी बन जाएगी। देखिए काफ़ी सुंदर सी पाइपिंग निकल गई है और जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे हम कटिंग कर देंगे। तो देखिए बैक साइड से इस टाइप से रहेगा। अब ऐसे ही हम दूसरी साइड से लूप्स बनाकर लगाएंगे। ऐसे हमने पूरी पट्टी पर लगा लेने हैं।
अब इसके ऊपर भी ऐसे ही हम लेस लगा देंगे। देखिए फ्रेंड, इस टाइप की लेस ही जो हमारी कुर्ती है उसी की झोली पर भी लगी है गोल्डन कलर की, तो इसलिए मैंने ये लेस लगाई है ताकि हमारी कुर्ती से अच्छे से मैच हो जाए। ये हमारा बीच का पॉइंट है। ऐसे ही हम अपनी सलवार में भी बीच का पॉइंट लगा लेंगे। और अब हम इसमें ऐसे प्लेट्स डाल देंगे। प्लेट की जो हम सिलाई लगा रहे हैं वो बिल्कुल जो हमारी गोटा पट्टी की वाली सिलाई है उसके ऊपर से ही जानी चाहिए। देखिए ये हमारा बीच का पॉइंट है और ये भी हमारे बीच का पॉइंट है। ऐसे हमने पूरी पट्टी पर प्लेट्स डाल दी है। तो देखिए काफ़ी सुंदर सा हमारा mohri डिजाइन बन के रेडी हुआ है। फ्रेंड्स, आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को subscribe करके बेल आइकन का बटन दबा लें ताकि हम नई वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन भी आपको मिलता रहे। हम इस चैनल पर ऐसे ही नई नई वीडियो लाते रहते हैं। तो देखिए ऐसे हमारी सलवार की mohri बनके रेडी हो गई है। एंड में हम आपको इसे पहनकर भी दिखाएंगे, तो आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। देखिए ऊपर से बिल्कुल नॉर्मल सलवार की तरह है। एंड तक वीडियो को देखने के लिए थैंक यू सो मच। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।